माइकल लोबो कॉंग्रेस में मंगलवार को शामिल हुए और बुद्धवार की सुभा से ही चुरौ प्रचार करते दिखे कलंगुर से कॉंग्रेस पत्यासी है माइकल लोबो एक ऐसा नाम जो नेता नहीं बलकि जनता के सेवक बनकर उनके बीश नजर आते हैं आज माइकल लोबो ने घर घर जाकर जन संपर किया और लोगों से हाथ के पंजे पर वोट करने की अपील की साथ ही वहाँ की जनता से मीडिया ने बात की तो क्या कहना था लोगों का और माइकल लोबो का देखिए ये खास रिपोर्ट समर्तम तो बहुत अच्छा है पबलिक बहार आ रही है हम लोग कैन्वशिंग कर रहे हैं अभी नागवार पॉरा विलेज में हैं और काफी अच्छा सपोर्ट है वो लोगों के उपर है हम तो ऐसा बोलते है कि हम जितेंगे कितना वोट से जितेंगे वोगों के उपर है हमारे कार्यकरता, सब हमारे सुप्चिंतक, सब घर गर जाके लोगों को बोल रहे, कि वोट फॉर हैंड सिंबॉल, वोट फॉर कॉंग्रेस, वोट फॉर माइकल लोगो, अभी वो उतने वोट हमारे किटी में आएंगे, तो उतने वोट से जितेंगे. I hope he gets the same review, like how and he improves from what he was, he used to help people always, I hope in Congress he does the same and be for the people, yeah he has helped us in building roads, drainage, he has helped people in small small petty things also, yeah I hope he does the same. We are with Michael Lobo for development, because he has done a lot of development in our village, especially in Aarporan, Nagwa, so we are very lucky to have him and we are going to get him elected again. क्या चाहेंगे कि माइकल लोगो एक C.M के रूप में के रूप में के आप देखना चाहते हैं? बहुत सरफ परस्नली एल्प किया है, परस्नली टर्च 24-7 रात फाइनेंशली भी एल्प किया है, और बाकी जो इशू पेंडिंग था लोगो का रोड एकसेस था गर को उनको बहुत एल्प किया है. पहले भी ऐसा ही पेरता अभी ऐसा ही दिखाई देता है, हम सब उसके ही साथ है, माइकल जी ने सर ने बहुत इदर डिवलपमेंट किया है, और सब लोग उनके साथ है, अफकोर्स माइकल सर, उनकी जो काम जो पेंडिंग है, वो इस तरह वो करेंगे, तो कोशिश तो degrees करेंगे, और हमें ऐसा ये है, जो एक विष्वास है, कि जो पहले उनकी है, उनकी जो मिलता है, उसके है कि आपकोर्स हो करेंगे. मेर को लगते है उसे ज्यादा प्यार में लिगा, he'll get the people's love because BJB has troubled a lot of people, especially the taxi driver, the small time people, the people who eat from hand to mouth, you know, daily wage earners, they have been damaged, so Michael coming into the Congress and Congress taking a victory in the state, it'll make a huge difference to the common man, ordinary people. Michael is a common man, he'll help everybody, no big person, no small person, it might be a beggar, it might be a poor man, he will sit down and he will eat food with them and drink with them and he reaches out to them, Michael Lobo is not only a leader, he's a visionary, his idea is not only segregated to a small place called Kalangut, it is an entire Taluka, an entire Goa, people from various parts of Goa, South Goa, to North Goa, end of North Goa, to Kiri, to Palolayam, to Kanakon, come to him for help, so we should understand what kind of a leader. देख रहे हैं सक्च्चन न्यूज इंडिया सबसे पहले सबसे तेज़